अगर आप instagram पे स्टोरी या अपलोड करते तो ये वीडियो आपके लिए खास है। एंजल के इस ऐप का यूज़ कैसे करें, आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो मोस्ट इंटरेस्टिंग वीडियो है, आखिर तक देखिए। अगर वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक ज़रूर करना फ्रेंड्स, एंड अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर सकते हैं। चलिए ज़्यादा टाइम व्यतीत ना करते हुए डायरेक्टली ऐप को इंस्टॉल तो मैंने ऑलरेडी कर लिया, ओपन कर देते हैं। तो यहाँ पे ऐप ओपन करके ही हम यहाँ पे इस ऐप की जानकारी जान लेते हैं। तो लेट्स सी, आप देख सकते हो मैंने ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद गेट्स क्वेश्चन आपके सामने ऑप्शन आएगा फर्स्ट, तो इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, सॉरी ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद फर्स्ट यहाँ पे आपका instagram का यूज़र नेम डाल देना है फ्रेंड्स। सो लेट्स सी, यहाँ पे जस्ट मैंने यूज़र नेम टाइप कर दिया। टाइप करने के बाद सिंपली आपको डन पे क्लिक करना है। अब आगे instagram की यूज़र आईडी प्रोफाइल यहाँ पे आपको ऊपर शो हो जाएगी। अब यहाँ पे आपको सिंपली कॉपी लिंक का बटन दिखाई देगा नीचे, आप देख सकते हो। तो इस पे आपको फर्स्ट क्लिक करना है। सो आफ्टर क्लिक यहाँ पे आपकी लिंक कॉपी हो जाएगी। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है फ्रेंड्स, तो कॉपी लिंक के नीचे शेयर का बटन आप देख सकते हो, तो इस बटन पे आपको क्लिक करना है। आफ्टर क्लिक फ्रेंड्स यहाँ पे आपके सामने कुछ स्टेप आ जाएंगे। तो यहाँ पे अभी आपको नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करना है, वन टू थ्री बार क्लिक करना है। तो after click share on profile का बटन दिखाई देगा नीचे एंडिंग का, तो इस पे क्लिक करना है। लेट्स सी, यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। सो आफ्टर क्लिक आप डायरेक्टली रिडायरेक्ट हो जाएंगे instagram story पे। लेट्स सी, आप देख सकते हो instagram story डायरेक्टली ओपन हो चुकी है। बट ये ज़रूर चेक करें कि यहाँ पे instagram ओपन करके वहाँ पे लॉगिन सही है या नहीं, नहीं तो उसे अकाउंट को पहले लॉगिन करें, उसके बाद यहाँ पे स्टेप फॉलो करती है। अब यहाँ पे स्टोरी में आपको NGL link ऐड करनी है, वो कैसे करें उसके लिए यहाँ पे आपको स्टोरी पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे instagram लिंक पे आपको क्लिक करना है। लेट्स सी, आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद कॉपी किए लिंक को यहाँ पे आपको पेस्ट करना है एंड डन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे लिंक शो हो रही है, उसके ऊपर ही यहाँ पे आपको इसे, अ, एडजस्ट करना है। चलिए मैंने तो यहाँ पे एडजस्ट कर दिया। एडजस्ट करने के बाद सिंपली यहाँ पे अभी शेयर के बटन पे क्लिक करके इस स्टोरी को शेयर करना है। ओके, चलिए यहाँ पे चेक कर लेते हैं स्टोरी शेयर हो गई या नहीं। तो लेट्स सी, आप देख सकते हो स्टोरी यहाँ पे शेयर हो चुकी है। चलिए तो प्रैक्टिकल इसका यूज जान लेते हैं। तो उसके लिए मैं सेकंड आईडी यहाँ पे ओपन कर देता हूँ। तो हमने अभी जो स्टोरी अपलोड की थी वो यहाँ पे मैं अदर आईडी से सीन कर देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे मेरी वही आईडी है जिसमें हमने स्टोरी अपलोड की थी, तो उस, अ, स्टोरी को मैं ओपन कर देता हूँ। चलिए N G L dot link पे अभी मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो आफ्टर क्लिक लेफ्ट से आप देख सकते हो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, मतलब आपके लिंक पे कोई भी क्लिक करेगा तो उसके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे साइड में क्यूब का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करके आपके फ्रेंड्स यहाँ पे अलग अलग से आपको सवाल पूछ सकते हैं। तो कॉमन कॉमन से सवाल होते हैं, आप देख सकते हो, जो सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो लेट्स से आप देख सकते हो क्यूब के इस आइकॉन पे क्लिक करके मैं अलग अलग से क्वेश्चन यहाँ पे फाइंड कर रहा हूँ। तो आपका फ्रेंड ऐसे इस क्वेश्चन फाइंड करेगा जैसे कि हाउ आर यू टुडे, तो यहाँ पे क्लिक करके वो सेंड पे क्लिक करेगा। अब वो जैसे सेंड पे क्लिक कर देता है फ्रेंड्स, आपको पर्सनली यहाँ पे डायरेक्टली नोटिफिकेशन आ जाएगा। लेट्स से आप देख सकते हो ऊपर मुझे नोटिफिकेशन आ गया है। अब नोटिफिकेशन पे क्लिक करके आप डायरेक्टली, अ, आपके फ्रेंड ने क्या क्या क्वेश्चन किए आपसे वो आप डायरेक्टली देख सकते हैं, या डायरेक्टली मैन्युअली ऐप ओपन करके भी देख सकते हैं। तो क्लिक करने के बाद ही आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे मैसेज आ गया है।
तो इस तरह से लिंक पे क्लिक करके कोई भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। अब who send this इस ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कि किसने आपको मैसेज किया है फ्रेंड्स। एंड नीचे रिप्लाई के बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये डायरेक्टली स्टोरी पे रख सकते हो, यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन आंसर करने के लिए यहाँ पे इस ऐप का आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे भी और कई सारे मन में सवाल हो गया, आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। एंड जाते जाते वीडियो को लाइक करना है तो लाइक कर सकते हो। इंस्टाग्राम फेसबुक रिलेटेड रिकवरी के संबंधित किसी को वीडियो देखने या अकाउंट रिकवर करना है तो उनको हमारे चैनल पर क्लिक करके वीडियो देखने के लिए सजेस्ट कर सकते हो, मतलब शेयर कर सकते हो। And don't worry, account recovery के कोई भी आपको चार्जेस नहीं देने पड़ेंगे। So thanks for watching this video. अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।